कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका वैदिक पंचुगवे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आजकल टेलिवीजन सोशल मेडिया और अन्य संचार माध्यों पर आने वाले विग्यापन लोगों की सोच को इतना जादा ब्रभावित कर देते हैं कि कोई भी चीज अच्छी है या बूरी है और फर्क ही नहीं कर पाते ऐसा ही है इन दिनों बढ़ता हुआ जूस का प्रयों हर व्यक्ति को इन जूस के विग्यापनों को देखकर खुद को जवार और निरोगिस होने के स्वपनों में खो जाता है और अंदा दूंद इनका प्रयोग करके अपना स्वास्ते ठीक करने की वजाए खराब कर बैठता है कुछ हद तक तो इन जूस का प्रयोग करने से फाइदा पहुशता है लेकिन प्रति दिन अधिक मात्रा में ये प्राबित हो सकते हैं ये सच है कि ताजा फलो और हरी सब्जियों के रस में प्रचूर मात्रा में विटमिन, खनीज, एंजाइम और प्राक्रतिक शरकरा होती है इसके सेवन से शरीर का इम्यून सिस्टम सक्रिये बनता है जिससे शरे स्वस्थ और ताकतवर बनता है लेकिन नियाद रहे कि कोई भी औश्यदी अधिक मात्रा में लेने से वो जहर हो जाती है कच्चे फलो और हरी सब्जियों से निकाले गए रस आसानी से पश्ट तो जाते हैं और उसके लगबख सभी पोशक तत्वों खून में सिधे तोर पर घुल जाते हैं आईए जानते हैं ऐस के फाइदे और नुकसान तीन लौकी का जूस पीने के फाइदे और नुकसान चाल नीम का जूस पीने के फाइदे और नुकसान तो चलिए बढ़ते हैं हमारी वीडियो की ओर लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चानल पर पहली बार आया है तो हमारे चानल को जरूर सब् इसके जूस में कई प्रकार के प्रोटीन और विटमिन होते हैं जो शेरीर को स्वस्थ बनाते हैं अलोवेरा जूस के फाइदेव चहरे पर निकलने वाले कील मुआसों को कम करता है पेट को साप करता है और पाचन को भी सही रखता है इससे डेंडरफ की समस्याका भी अंत होता है अलोवेरा जूस के नुकसान अलोवेरा जूस के कई नुकसान भी है दोस्तों और इसकी वज़े है इसमें मौझूद लेक्सिटिव जिसके कारण बहुत लोगों को दस्त लग जाते हैं इस जूस का लगातार सेवन शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम कर सकता है जिस वज़े से अन्यमित दिल की धड़कन और कमजोरी आ सकती है अन्यमित मलत्याग की दिक्कत या IBS की शिकायत हो तो अलोवेरा जूस को नहीं लेना चाहिए क्योंकि इस जूस में मौजूद लैक्सिटिव, IBS की शिकायत को और बढ़ा सकता है इसके अलावा यह पेट दर्थ, डाइरिया और लूज मोशन की परिशाने भी बढ़ा सकता है करेले का प्रयोग प्रतिदिल सबजी के रूप में किया जाता है करेले में कई और शदिय गुन भरे पड़े हैं इसका जूस पीने से कही तरह के फाइदे पहुशते हैं यह प्रोटीन, कार्बोहाइडरेट, कैल्शियम, आइरन, फॉस्फरस, मैंगनीज, फोलेड, मैंगनेशियम, वितमिन B से और C से भरपूर होता है करेला जूस के फाइदे करेले की जूस में बहुत कम कैलोरीज होती हैं जो मूटा पा कम करने में सहायक होता है बलड को साफ करता है रक्त की सफाई करने का एक प्राकृतिक शोदग है जो रक्त को स्वश्च रगने में सहायक होता है इसके सेवन से शरी स्वस्त होने के साथ सास त्वचा भी मुहां से और दाग दबनों से मुक्त हो जाती है नियमित रूप से करेले का जूस पीने से इसमें मौझूद बीटा के रोटीन आखू की रोशनी को बढ़ाने में मदद करता है इसके अलावा इसमें मौझूद एंटि ऑक्सिडेंट और विटीमिल सी आक्सिडेटीब स्ट्रेस से होने वाली नजरों की कमजोरी से बचाता है करेले में मौझूद रसाइन पेट के आटों से हानिकार कीडों को मालने में भी सहायता करता है यह लीवर को सही काम करवाता है साथ ही लीवर की बिमारियों को भी दूर करता है करेले के जूस में पाये जाने वाले केमिकल रफ्ट शर्करा के स्तर को कम करने में सहायक होते हैं जिससे मदुमेह रोग में कमी होती है यह पैंक्रियास के इंशुलिंग उत्पादन में भी मतद करता है करेला जूस पीने के नुकसान दोस्तों करेले का जूस जिस प्रकार हमारे स्वास्थे के लिए फाइदेमंद होता है उसी प्रकार इससे इसके गलत तरीके से या अधिक प्रवयोग से इसके कई नुकसान भी हो सकते हैं कुछ शोद में पता चला है कि करेले के रस में मोमो कैरीन नामक तत्व होता है जो पीरियर्स का फ्लो बढ़ा देता है गर्भावस्ता के दोरान इसका अधिक सेवन गर्वपात का कारण हो सकता है करेले का सेवन शुगर कम क कि आ गया तो रक्त में शुगर का स्तर कम होने से हाइपोग्लासीमिया की शिकायत हो सकती है नमबर 3 लौकी का जूस सामान्य भाषा में लोक लौकी को घीया या फिर कद्दू भी कहते हैं और अंग्रेजी में बोटल गॉर्ड के नाम से इसे जाना जाता है लौकी जूस के कुछ लैक्सिटिव पाए जाते हैं जो पेट को साफ रखने में मदद करते हैं लौकी पित्त शामक होता है जिससे इसके जूस लेने से शरीर कोशी तलता प्रदान करती है लौकी के जूस में कैलोरीज बहुत कम होती है इसलिए डाइबिटीज में लौकी का सेवन करना बह दरूरत से ज्यादा लौकी का जूस पीने या फिर लौकी खाने से आपको नुकसान खा भी सामना करना पड़ सकता है लौकी के जूस में अन्य किसी भी प्रकार की सबजी को ना मिलाए यह हमेशा ध्यान में रखें कड़वी लौकी का जूस का सेवन बहुत खतरनाक और जा से गरबपात होने का खतरा बढ़ जाता है नंबर चार नीम का जूस आयूरवेद में नीम को बहुत ही लाबकारी बताया गया है नीम के अंगिनत स्वास्तेवर्दक फाइदे होते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि नीम का रस पीने से कई बिमारियों से मुक्त रहा जा सकता ह नीम के जूस के फाइदे अगर आप मधुमह के रोगी हैं तो सुबह में नीम का रस पी सकते हैं इससे ब्लड शुगर नियंत्रित होता है कील मोहासों के अलावा नीम तवचा संबंदी गंबे समस्याओं के इलाज में भी काफी उपियोगी है नीम में मौजूद एंटियो प्रभाव के कारण स्किन पर इंफेक्शन नहीं होता है और इसके सेवन से इम्म्यून सिस्टिम भी मजबूत होता है इसका जूस खून को साफ रखता है इसका जूस लेने से दातों की पाइरिया जैसी विमारे में भी लाब मिलता है नीम के जूस के नुकसान देखा जाए तो नीम कई सारे फाइदों से यूक्त है लेकिन हर ओशदी की तरह इसके भी कुछ दुश्प्रभा मौजुद है नीम के जूस लेने की सला डाइबेटीज के मरिजों को बलड शूगर नियंतित करने के लिए दी जाती है लेकिन अधिक मात्रा में इसके सेवन करने से लौनिवां जान कर ही करें फिर यकीनन आप इन सारे जूसस का लाब उठा पाएंगे आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगे अप उच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद